सो, देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए कुछ प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए sentence improvement के क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है वो है, can you give me so many examples of subordinate clause, the teacher asked the class. तो हमें बताना है कि जो अंडरलाइंड पार्ट है सो मेनी एग्जाम्पल्स ऑफ, क्या ये पार्ट सही यूज हुआ है सेंटेंस के अंदर, क्या इसमें कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है? अगर इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो कौन सा ऑप्शन इसका आंसर हो सकता है? ए ऑप्शन हो सकता है, बी ऑप्शन हो सकता है या सी ऑप्शन हो सकता है। अगर इसमें किसी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है तो क्या इसका आंसर सी हो सकता है? तो चलिए देखते हैं। Can you give me so many examples of subordinate clause. देखिए सो मेनी एग्जाम्पल्स ऑफ ये सेंटेंस सही यूज नहीं हुआ है, अंडरलाइन जो सेंटेंस है इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। तो so, so many examples of के स्थान पर सम मोर एग्जाम्पल्स ऑफ आ जाएगा। देखिए सो मेनी एग्जाम्पल्स ऑफ नहीं होता है, टीचर स्टूडेंट से और एग्जाम्पल मांग रही तो सो सम मोर एग्जाम्पल्स बोल रही है टीचर कि आप मुझे कुछ और एग्जाम्पल दीजिए। तो सो मेनी एग्जाम्पल्स का यहाँ पर यूज नहीं हो रहा है, का अर्थ नहीं दे रहा है, so more exam, some more examples का अर्थ दे रहा है, क्योंकि टीचर स्टूडेंट से कह रही है कि आप मुझे कुछ सम मोर एग्जाम्पल्स दीजिए, कुछ और एग्जाम्पल्स दीजिए। तो इसका आंसर बी होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, fierce competition against restaurants has driven up the prices. Driven up means होता है बढ़ाना किसी चीज़ को, तो फियर्स कंपटीशन मीन्स होता है कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन होना। अगेंस्ट रेस्टोरेंट्स, अगेंस्ट रेस्टोरेंट्स नहीं होता, फियर्स कंपटीशन नहीं होता है किसी के विरुद्ध, फियर्स कंपटीशन लोगों के बीच होता है, किसी के विरुद्ध नहीं होता है। तो फियर्स कंपटीशन लोगों के विरुद्ध नहीं होता है, तो ये सेंटेंस तो अंडरलाइन जो पार्ट है तो वैसे ही गलत है, यानी preposition यहाँ पर अगेंस्ट नहीं आएगी। Fierce competition against, fierce competition among restaurant हो जाएगा यहाँ पर। जो फियर्स कंपटीशन है बहुत ज़्यादा प्रतिद्वंदिता है रेस्टोरेंट्स के मध्य है, उन्होंने क्या किया है कि कीमत को बढ़ा दी है रेस्टोरेंट्स की, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। बी होगा नहीं क्योंकि इंप्रूवमेंट की जरूरत है, हमें पता है। अलोंग होगा नहीं, अलोंग मीन्स होता है कि साथ साथ, तो अलोंग नहीं हो रहा है इसका अर्थ, थ्रू भी नहीं होगा, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन नंबर 5 है, although the children studies hard but they could not understand the topic without the help of the teacher. तो हमें बताना है फ्रेंड्स कि जो अंडरलाइन जो पार्ट है, although the children studies hard but they, क्या ये सही यूज हुआ है, <clears throat> क्या इसमें किसी इंप्रूवमेंट की जरूरत है? अगर इंप्रूवमेंट की जरूरत है क्या तो कौन सा पार्ट इसका आंसर हो सकता है? ए पार्ट आंसर हो सकता है, बी हो सक, बी या मतलब ये सेंटेंस सही है, या सी पार्ट इसका आंसर हो सकता है, या डी पार्ट इसका आंसर हो सकता है, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि डी पार्ट में इंप्रूवमेंट हो सकता है।
तो देखिए friends, although the children studies hard but, देखिए फ्रेंड्स ऑल दो और बट दोनों यहाँ पर कंजक्शन है, तो एक ही सिंटेक्स में ऑल दो और बट का यूज नहीं होता है। ऑल दो के बाद हमेशा या तो कोमा, कोमा आएगा या फिर यट आएगा, तो यहाँ पर बट नहीं आएगा, तो यहाँ पर बट के स्थान पर क्या आ जाएगा, कोमा ही आएगा, बट, बट की जरूरत नहीं है। तो इसमें कौन से पार्ट इसका आंसर होगा, तो ए पार्ट इसका आंसर हो जाएगा। Although the children studies hard comma they could not understand the topic without the help of the teacher. B part होगा नहीं क्योंकि इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है सेंटेंस में। C part, C part although the children, C part नहीं होगा क्योंकि ऑल दो और बट दोनों का यूज इसमें भी हुआ है, और डी पार्ट भी नहीं होगा क्योंकि इसमें भी ऑल दो और बट दोनों का यूज हुआ है, तो इसका आंसर ए पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, many of the apples was rotten, बहुत से एप्पल सड़े हुए हैं। रूटन मीन्स होता है सड़ा गला होना, खराब होना। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें बताना है कि वाज रूटन क्या सही यूज हुआ है, क्या इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम पूरे सेंटेंस को देखें मैनी ऑफ द एप्पल्स, तो हमें पता चला कि ये प्लुरल क्या है, नाउन है, तो इसके साथ प्लुरल वर्ब आना चाहिए, तो वर आना चाहिए ना कि वाज, तो इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। तो कौन से पार्ट में वर का यूज हुआ है, डी पार्ट में वर का यूज हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। Many of the apples were rotten, बहुत से एप्पल खराब थे, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, the place is too much noisy, the place is too much noisy. तो हमें बताना है कि जो अंडरलाइन जो पार्ट है टू मच नॉइसी, क्या ये सही यूज हुआ है, तो इसका आंसर ए होगा। अगर सही यूज नहीं हुआ है, इसमें कुछ इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो कौन सा ऑप्शन इसका आंसर हो सकता है, बी ऑप्शन हो सकता है, सी ऑप्शन हो सकता है, या फिर डी ऑप्शन हो सकता है। तो चलिए देखते हैं, the place is too much noisy. देखिए हमें पता है कि टू मच के बाद हमेशा हम अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग करते हैं, तो नॉइसी ना होगा, नॉइस होता अगर यहाँ पर होता तो। और मच टू के बाद हमें पता है कि हम एडजेक्टिव का यूज करते हैं, तो ये तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्या बोला है कि the place is too much noisy, तो हम टू मच का यूज एक साथ नहीं करते हैं यूजुअली नॉइस के लिए, हम बोलते हैं कि this place is too noisy, this is place is too noisy, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, दिस इज टू नॉइसी, तो this place is too noisy, इसका आंसर सी हो जाएगा, this place is too noisy. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है, I wish I have come an hour sooner, I wish I have come an hour sooner. तो देखिए फ्रेंड्स, अगर काल्पनिक सेंटेंस हो, विश वाले सेंटेंस हो, आई विश इनसे सेंटेंस स्टार्ट हो, तो इनमें क्या है कि पास्ट पास्ट थिंग का बोध हो रहा है तो, तो इसमें I wish I had come an hour sooner use होगा, हैव का यूज नहीं होगा, क्योंकि आई विश के साथ हम हमेशा पास्ट या तो वी टू का यूज करेंगे या हैड प्लस मुख्य वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। तो यहाँ पर I wish I had come an hour sooner हो जाएगा कि वो बोला कि मैं विश, मैं मुझे, मैं विश करता हूँ कि मैं एक घंटे पहले आया होता, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, Sholay is one in the most popular Hindi movies. तो हमें बताना है कि जो अंडरलाइन पार्ट है one in the most popular, क्या कि इसमें किसी इंप्रूवमेंट की जरूरत है? अगर इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो इसमें कौन सा पार्ट इसका आंसर हो सकता है? ए हो सकता है, बी हो सकता है या फिर सी हो सकता है, या फिर इसमें किसी इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है तो इसका आंसर डी भी हो सकता है। तो चलिए देखते हैं, Sholay is one in the most popular. देखिए शोले सिंगल सब्जेक्ट है तो हमें पता है इसके साथ सिंगल वर्ब आएगा, तो तीनों ऑप्शन में ए, बी और सी में इज यूज हुआ है, सिंगल का ही यूज हुआ है। आगे देखते हैं, वन इन दी मोस्ट नहीं होता है, वन ऑफ दी मोस्ट होता है। तो वन ऑफ दी मोस्ट सिर्फ एक ही ऑप्शन में यूज हुआ है, बी में, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए Sholay is one of the most popular Hindi movies. देखिए the most popular Hindi movies ये पूरा सब्जेक्ट है, हिंदी मूवीज सब्जेक्ट है, पॉपुलर उसके आगे द मोस्ट, मोस्ट क्या एडवर्ब काम कर रहा है, पॉपुलर एडजेक्टिव काम कर रहा है, ये नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं, हिंदी मूवीज को क्वालिफाई कर रहे हैं, तो ये पूरा क्या है, the most popular Hindi movies पूरा सब्जेक्ट है। याद रखिएगा हमेशा अगर वन ऑफ उसके बाद अगर सब्जेक्ट है तो वो प्लूरल सब्जेक्ट होगा, उसके साथ हमेशा सिंगल वर्ब आएगी। तो इस सेंटेंस की अगर मैं पर्टिकुलर बात करूं इस क्वेश्चन की, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number ten. Much of the truth about the mysterious death of her pet was not revealed. तो हमें बताना ही कौन से पार्ट, कौन सा ऑप्शन इसका आंसर हो सकता है, क्या इसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है? तो चलिए सबसे पहले ये देखते हैं मच ऑफ द ट्रूथ। देखिए मच ऑफ के बाद हमेशा अनकाउंटेबल नाउन का यूज होता है, तो ट्रूथ हो रही है, ट्रूथ क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। तो much of the truth about the mysterious means होता है रहस्यमय तरीके से, गोपनीय तरीके से। Much of the truth about the mysterious death of her pet was not revealed. तो देखिए वाज का प्रयोग हुआ है, किसके लिए हुआ है, मच ऑफ द ट्रूथ के लिए हुआ है। तो मच ऑफ द ट्रूथ क्या है, सिंगल काउंट, सिंगल अनकाउंटेबल नाउन, तो इसके साथ हम सिंगल वर्ब का यूज, यूज करेंगे, तो वाज का यूज सही हुआ है। वाज के बाद वी थ्री यूज आ रहा है, मुख्य वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ये भी सही है। तो देखिए फ्रेंड्स सेंटेंस में कोई भी इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन।
Among applied sciences, among applied science medicine is one which have given man some power over death. तो हमें बताना है कि is one which have given, क्या ये सेंटेंस सही है, क्या अंडरलाइन जो पोर्शन है ये सही है, क्या इसमें इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। अगर इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो कौन सा आंसर हो सकता है, बी हो सकता है, सी हो सकता है या फिर डी हो सकता है, या फिर इसमें किसी प्रकार की भी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है, या फिर इसका आंसर ए हो सकता है। तो चलिए देखते हैं। Among, among applied science medicine is, देखिए मेडिसिन सिंगल सब्जेक्ट है तो इसके साथ सिंगल वर्ब इज ही आएगा, सही है। इज वन विच हैव नहीं होगा। देखिए रिलेटिव प्रोनाउन में मैंने आपको बताया था कि अगर विच से दो नाउन जुड़े हों, दो सेंटेंस जुड़े हों, तो जो विच के पहले, विच के जस्ट पहले सब्जेक्ट होगा उसके अनुसार विच के बाद जो हेल्पिंग वर्ब है वो आएगा। तो विच के पहले यहाँ पर देखिए वन है, वन सिंगल है, तो यहाँ पर हैव ना आकर हैज आएगा। Is one which has given होगा, तो is one which has given D option में है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा।